किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जे एस बी चौंतीस वेराइटी की संपूर्ण जानकारी के साथ। इस वीडियो में बात करेंगे जे एस बी चौंतीस बहुत ही पुरानी वेराइटी है, लेकिन मार्केट में अभी भी अपना स्थान पावरफुल बनाए हुए रखी है, क्योंकि जे एस जो बी चौंतीस वेराइटी है, इस वेराइटी का उत्पादन किसानों को बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है और किसान भाई लोग इस साल भी बढ़ चढ़कर जे एस बी चौंतीस वेराइटी की बुआई कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जे एस बी चौंतीस की पूरी वेराइटी के बारे में। इस वीडियो में बात करेंगे साथ जे एस बी चौंतीस की विशेषताएं, जे एस बी चौंतीस इस साल बेस्ट क्यों रह रही है और इस वेराइटी कितने दिन में पककर तैयार हो जाती है, इस वेराइटी की पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। दोस्तों जे एस बी चौंतीस वेराइटी पुरानी वेराइटी है, लेकिन अभी तक भी अन्य वेराइटियों के बजाय यह वेराइटी सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली वेराइटी है। दोस्तों अगर इस वेराइटी के कुछ विशेषताओं की बात करें तो यह वेराइटी कम अवधि में पककर तैयार हो जाती है, यानी कि यह वेराइटी पिचासी से नब्बे दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस वेराइटी में पौधे की हाइट मध्यम होती है और इस वेराइटी में पौधे में नीचे से लेकर ऊपर तक फलियां भरी हुई नजर आती हैं, जिस कारण से यह वेराइटी किसानों को अधिक बुआई के लिए आकर्षित करती है। अगर इस वेराइटी में फूल की बात करें तो फूल का रंग इस वेराइटी में सफ़ेद आता है तथा दाने का रंग हल्का पीला होता है। यह वेराइटी कम अवधि की होने के कारण अगर बरसात कम होती है तो भी अधिक पैदावार देती है और अधिक बरसात होती है तो भी यह वेराइटी अधिक पैदावार देने की क्षमता रखती है। इसलिए कम ज़्यादा बारिश में भी यह वेराइटी अपना अमूल्य स्थान देकर किसानों को अधिक से अधिक पैदावार देती है। इस वेराइटी की एक खास बात है कि इस वेराइटी में इल्ली व कीट और स्टेम फ्लाई का अटैक थोड़ा कम देखने को मिलता है, जिससे कि किसानों को स्प्रे व खर्चा भी कम करना पड़ता है और अधिक से अधिक आप इस वेराइटी से पैदावार निकाल सकते हो। अगर इस वेराइटी की बुआई की बात करें तो 15 जून से लेकर 30 जुलाई के मध्य आप इस वेराइटी की बुआई कर सकते हैं।
अगर इस वैरायटी में बीज दर की बात करें तो आपको एक एकड़ में 35 से 40 किलो बीज दर की आवश्यकता होती है। अगर इस वैरायटी में उत्पादन की बात करें तो इस वैरायटी की बुआई करके आप वैज्ञानिक तरीके से खेती करते हैं तो आप इस वैरायटी से 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन ले सकते हैं। दोस्तों, इस वैरायटी की बुआई आप मध्य प्रदेश के अलावा अन्य क्षेत्रों में भी इस वैरायटी की बुआई करके अधिक से अधिक उत्पादन ले सकते हैं। दोस्तों, आपके तरफ ये जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन उपलब्ध नहीं है तो आप हमारे से संपर्क करके मंगवा सकते हैं। आप अपने नंबर कमेंट अवश्य करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।